भारत गौराव अचारे श्री पुलक सागरजी गुरुदेव के प्रवचन और लेटिस्ट धार्मित भजन वे कारेकरम निशूल को देखने वे सुनने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल जीन चरण मीडिया को आज ही सब्सक्वाइब करें और सबसे पहले देखने के लिए बैल आइकन पर क्लिक जरूर करें ये एक जीवन के लिए बहुत जरूरी चीज है वह है आहार वह है भोजन कितनी भी वड़ी अस्सी लाग की कार में कोई घूमता हो कितनी भी सुरक्षा उसके साथ लगी हो कितने भी हीरे मोती के आभूशन पहनता हो कितने भी कीमती वस्तधारन करता हो अरे चाहे ग्रस्त हो या सन्यासी हो अमीर हो या गरीब हो रिलाइंस वंदु हो टाटा विरला हो एक बात याद रखना है इन सब के पास गाड़ी, मोटर, कार, बंगला तो महंगा हो सकता है इन सब के पास अपार दौलत का ढेर हो सकता है लेकिन एक गरीब हो या अमीर हो एक बात इस मरण में रखे खाना तो गयहू पड़ता है आटे की रोटी पड़ती है और पीना पानी ही पड़ता है खाएगा तो वोई 50-60 रुपे किलो का अर्ट, आटे की रेट क्या है वही? 20 रुपे किलो, 30 रुपे में तो फुछ लफड़ लपड़ ही नहीं है तो तुम बोलो आटे डाल का भाउ नहीं मलू ओ, मुज़े का है का भाउ मालू ए बीस रुपे तीस रुपे किलो का आटा ही खाएगा अमीर के घर में भी इतना ही किलो रुपे किलो का आटा मिलेगा ज्यादा से ज्यादा चालिस रुपे किलो का मिलेगा इस से ज्यादा महेंगा आटा तो किसी के घर में ना होगा जब प्यास लगेगी तो आदमी पानी पीएगा भूख लगेगी तो आदमी रोटी खाएगा रेक बात इश्मरण में रखना कितने भी शर्वतों के गिलास भरे रहे लेकिन जब प्यास लगती है तो हमारी निगाहे मीठे मीठे सर्वत पे नहीं जाती हमारी निगाहे जूस पर नहीं जाती हमारी निगाहे तो पानी पर जाती है क्योंकि नियम है कि प्यास पानी से बुझती है और भूख रोटी से मिठती है कितना भी बाहर खा लेना होटलों में खा लेना कहीं भी भोजन कर लेना लेकिन जो संतुष्टी घर के भोजन में मिला करती है वो दुनिया में कहीं भी प्राप्त नहीं हुआ करती है मा के हाथ की बनी हुई दो रोटी और चटनी बड़ी स्वादिश्ट हुआ करती है बड़ी पौश्टिक हुआ करती है तो कितना भी बड़ा आदमी हो खाएगा आटा पिएगा पानी इसके अलावा और कुछ जीवन के आधार नहीं हो सकते है आहार कैसा होना चाहिए आयरवेद कहता है कि भोजन करने के एक घंटे बाद तक पानी नहीं पीना चाहिए हमारा तो गड़बड हो जाएगा सब वो नीयम पाल लेंगे हमें तो एक घंटे में सब निप्टाना है काय कि भोजन के एक घंटे बाद तक पानी मत पियो यदि स्वस्त रहना है पूछा गया कि एक घंटे तक पानी क्यों ना पिये कैसे चलेगा बोले इसलिए पानी ना पिये क्योंकि पेट में जहां भोजन की पाचन क्रिया होती है उसे जठर कहते है और उस जठर में एक अगनी जलती है जिसे जठरागनी कहते है भोजन जब बनता है रसोई में तब भी आग में पकता है लेकिन वो अभी पूरा पका नहीं है हकीकत में तो भोजन आग में पकने की बाद पेट के भीतर जो जठरागनी है वहां जाकर के भोजन का फिर से पाचन होता है फिर से उस भोजन को उशगनी में पचाया जाता है और जो लोग भोजन के बाद पानी पी लेते हैं तुरंत तो कहते हैं पानी और आग का बैर हुआ करता है आग को पानी बुझा दिया करता है यदि पानी को आप पी लेंगे तो वह जटरागनी को सांथ कर देगा और जटरा पड़ा सड़ता रहेगा वाई पाचन क्रिया नहीं हो पाएगी इसलिए जिन लोगों को निरोग रहना है ऐसा आयरुवेद सास्तर में देख रहा था उसमें लिखा कि पानी कभी भी भोजन के तुरंत बाद नहीं पीना चाहिए यदि आपको स्वस्त रहना है यदि आप इस प्रक्रिया से चलेंगे तो सायद आपको डॉक्तर के पास जाने की जरुवत ना पड़ेगी दूसरा नियम उसने बताया उबलता हुआ नहीं गरम किया हुआ ठंडा पानी पिए कहने का मतला कच्छा पानी ना पिए अब आप बोलिए भगवान महावीर भी अपने साधकों के लिए कहकर गए कि कच्छे पानी का जीवन में उपियोग नहीं करना चाहिए पानी छान करके और उबाल करके फिर तो ऐसा गटगट करके ना पियें पानी जब भी पियें तो चाय की चुस्कियों की तरह पियें थोड़ा थोड़ा पानी पियें इखटा जो पानी पीते हैं उनके बीमारियों का जन्म हो जाया करता है यह तो हुई एक भोजन की प्रक्रिया कि हमें कैसा भोजन करना चुस्की में पानी इसलिए पियो और सब से पहले उठते इसाथ आदमी को पानी पीना चाहिए क्योंकि जो मुख की लार होती है वह अच्छार होती है तो पेट में अमल वना करता है इसलिए जब पानी में लार मिल करके जाती है तो वह अमल को सांथ करती है और पेट को बहुत अच्छा रखती है ये नियम जो बतलाए गए मानिवाद मैं तो पालन करने ही पाऊँगा क्योंकि मेरी तो आहार की प्रक्रिय यह ऐसी है कि मुझे तो सब कुछ उसी समय करना है 24 घंटे में एक बात तो ये सारे नियम मैं कह सकता हूँ जो दिन भर भोजन करते हैं उनके लिए आयरवेद सास्त्र में लिखा गया है कि इस तरह से भोजन करें भगवान महावीर ने तो अपने साध्मों को कहा कि 24 घंटे में एक बार ही भोजन करना उसी समय अन, उसी समय भोजन, उसी समय पानी जो 24 घंटों में एक बार करते हैं उनके आहार पचाने की प्रक्रिया अलग होती है और जो दिन भर भोजन करते हैं उनके पचाने की प्रक्रिया अलग हुआ करती है दौनों के सिस्टम अलग है लेकिन मैं आप से यही निवेदन करूँगा भोजन यदि इस क्रम से लिया जाएगा आपके जीवन में कहा है आयरवेद सास्त्र में कहा है उसके घर में कभी बैद नहीं आते हकीम नहीं आते डॉक्टर नहीं आया करते है आप स्वस्त भोजन करिए आप सुद्ध भोजन करिए आप शाकाहारी भोजन करिए मांसहार हजार हजार रोगों को जन्म दिया करता है मानिवर्द भारत की संसकति है भगवान विशवदेव ने दो संसकति दी एक रिषी की संसकती दी और एक क्रसी की संसकती दी रिशी इस देश की आत्मा है और कसी उसका सरीर है रिशी और कसी के संसकती और शब्विता में रहकर आदमी यदि अपना खानपान नहीं सुधार पाया तो एक बात याद रखना जिनका खानपान सुध नहीं होता उनका खानदान सुध नहीं होता और जिनका खान पान सुद्ध होता है, उनका खानदान सुद्ध हुआ करता है, शुद्धी रखिए भोजन की, क्या खाना, कब खाना, कितना खाना, एक बार खाए सो योगी, दो बार खाए सो भोगी, तीन बार खाए सो रोगी, और चार बार खाए तो मृत्यु जरूर होगी ध्यान रखना हमेशा ज्यादा खाने वाला मरता है अस्पतालों में जा कर देखना एक व्यक्ति ने मुझे से पूछा कि महराज आप 24 घंटे में एक बार अन जल लेते हैं आप कैसे इस जीवन को जीते होंगे में इनका ध्यान रखना खाने वालों से ज्यादा अच्छा हमार जीवन हुआ करता है और आपने जिन्दगी में कभी यह नहीं देखा होगा कि किसी जवान संत की मौत हो गई रेयर केस होते हैं कभी जबी कोई दुरगटना गट जाए वाकि हर संत अपनी पूरी आयू जीया करता है वह समय से पहले मृत्यू को प्राप्त नहीं होता है और कुछ कम ही जीवन जीता है और दुनिया से विदा हो जाया करता है यदि आप सो वर्स की आयू लेकर आए हैं तो साइंस कहता है आप 90 साल ही जी पाएंगे 95 साल ही जी पाएंगे आप सो वर्स नहीं जिएंगे सो वर्स वहीं जिएगा जो अपना खान पान और आचार विचा अच्छे रखता है वह दीरगाई हुआ करता है और जिसका खान पान अच्छा नहीं होता वह समय से पहले दुनिया से विदा हो जाया करता है खान पान अच्छा रखिए क्या क्या खाते हैं इस मुझ को नगर निगम का कच्छडे घर का डिब्बा मत बनाओ जो आया वो मुझ में डाल लिया जो आया वो मुझ में डाल लिया अरे मेरे भाई इस हिंसा देश में हिंसा का बाता वरंड बन रहा है बड़ी तेजी से मानसहार हमारी चाती पर बैठ रहा है सौक बन गया मानसाहार आधुनिकता समझी जाने लगी महाजन कौम के बच्चे भी अब मानसाहार की उरागे बढ़ने लगे है इससे बड़ा संस्कती का हिरास दुनिया में कोई दूसरा नहीं हो शकता है मानसाहार आदमी का आहार नहीं हो सकता है मानसाहार एक अभी शाप है मानसाहार एक जीवन के लिए एक बहुत बुरा हिंसक कलंग है जो आदमी अपने जीवन में चंद खुशियों के लिए मानसाहार किया करते है मानिवर किसी का जीवन उजाड के अपना जीवन जीना और किसी का पेट फाड के अपना पेट भरना ये कहां की मानवता हुआ करती है ये कहां की इंसानियत हुआ करती है हम तो उस देश के लोग जहां जीयों और जीने दोके नारे दिये जाते हैं वहां पर हिंसा का तांडव नद्ध हो रहा है अहिंसा की जैगोस ही नहीं करना है हम सब अहिंसक समाज को मिल कर हिन्सा का जोरदार बिरोध्वी करना पड़ेगा हिन्सा के खिलाप एक जंग लड़ना होगी हिन्सा के खिलाप एक लड़ाई लड़ना होगी मैं तो ये कहता हूँ लाखो करोडो रुपे दान देकर जो मंदिर बनाते हैं मैं कहता हूँ अपनी 150 साल की जिन्दगी में यदि एक मांसा हारी को तुमने साकाहारी बना दिया हजार हजार मंदिर बनाने का फुर्ण आपको प्राप्थ हो जाएगा कितने जीवों को जीवंदान मिलेगा कल एक बंदू मेरे पास आए क्या नाम तो अभ पहलवान और वो पहलवान सब कुछ खाता था लेकिन ना जाने क्या हुआ टीवी से प्रवचन सुन सुन करके उस पहलवान ने कहा कि आपकी वाणी को सुनने मैं रो जाता हूं और अपनी जिन्दगी से मैंने हमेशा हमेशा के लिए मांसा हार का त्याग कर दिया है ध्यान रखिए मैंने का पहलवान अब तुमने हकीकत में पहलवानी का काम किया है मांसा हार लोगों ने कहा होगा पहलवान हो ताकत कहां से मिलेगी लोगों के मन में ये भ्रम भरा है कि मांसा हार से ताकत मिलती है लोगों के दिमाग में ये भ्रांती है कि मांस खाने से शक्ती मिल मैं आपके सामने अपने विचार रखना हूँ यदि मांस में ताकत होती प्रकती ने कुछ प्राणी मांसहारी बनाए हैं कुछ शाकाहारी बनाए हैं लेकिन मनुष्ट को संपूर्ण रूप से साकाहारी बनाया है यह मनुष्ट में भेद नहीं किया यह जानवरों में भेद क कि मैंने का मांस से ताकत मिलती है अरे ताकत के लिए मांस तु भगवान ने तुरे सरीर में देही रखा है अब किसी और का शरीर का मांस अपने सरीर के भीतर क्यों लाता है यह विक्रती है तुम्हें जितने मांस की जरूरत है उतना भगवान ने तुम्हारे सरीर में भर रखा है तुम्हें जितने साताकत की जरूरत है उतनी ताकत ईश्वर ने तुम्हारे अंदर पैदा करके रखी है ईश्वर के उस खेल के साथ खिलवाड करने का प्रयास मत करिए ताकत शाकहार में है ना की मानसहार में सेर साकहारी होता है या मानसहारी बोले, सेर की पूछ रहा हूँ तुम सबा सेरों की नहीं पूछ रहा हूँ शाकहारी होता है या मानसहारी मानसहारी बैल साकाहारी होता है या मानसाहारी शाकाहारी एक बात बताओ मेरे भाई एक बैल अपने जीवन में लाखों खेत जोत देता है और एक सेर अपने जीवन में कितने खेत की जुताई करता है मैं आप से पूछ रहा हूँ आज तक किसी भी सेर ने एक खेत नहीं जोता होगा और बैल जो मांस नहीं खाता शाकाहार करता है पूरे दिन हल ले करके पूरे खेत को जोतने की ताकत रखा करता है बोल ये बैल में ताकत है या शेर में बैल की पीट पर बोज रखो बैल गाड़ी खीच करके ले जा सकता है कभी किसी सेर गाड़ी देखी अपने अपनी जिंदगी में कि दो सेर जोते हुए हो और आदमी माल ले करके चल रहा हो हरे सेर के उपर 1000 किलो ही कुछ बजन क्या 100 किलो भी रख दो तो बैठ जाएगा और हजार किलो बजन हमारा बेल खीशते हुए ले जाता है क्योंकि वो साकाहार करता है और शेर जितने भी मानसहारी पसु है किसी काम के दे है कुता मानसहारी है बोजा ढोएगा खेट जोतेगा सामान ढोएगा बिल्ली मानसहारी है ले जाना किसी दिन बजार में सबजी की डोल्ची रख देना उसकी पीट पर चारों पैर फैल जाएंगे जी बाहर आ जाएगी ध्यान रखिए सोचना है घोड़ा साकाहारी है या मानसाहारी है बोलिये शाकाहारी है वैगोड़ा कहा जाता है जब ताकत की जरुवत होती है तो कोई भी नहीं कहता सेर जैसी ताकत हर व्यक्ती कहता है होर्सपावर होना चाहिए गोडे जैसी ताकत होना चाहिए साकाहारियों की ताकत क्यों मांगी जाती है मानसाहारी पस्वों से ताकत की बाते क्यों नहीं की जाती है एक सेर की ताकत देखो और एक साकाहारी हाती की ताकत देखना हाती साकाहारी होता है लोग कहते हैं कि मानसाहार से तंदुरुस्ती मिलती है हाती से बड़ा पहलवान कौन सा सेर बन कर पैदा हो गया मेरे भाई अरे सेर जैसे लोग भी, सेर जैसे जानवर भी, जब हाती पर अटेक करते हैं, तो सामने से नहीं करते, पीछे से किया करते हैं, इसका मतलब मांसहार कायरता सौपा करता है, और साकाहार बीरता सौपा करता है, हाती सामने जाए, तो सेर घबरा जाया करता है, जान रखिये, य मुझे समझ नहीं आता कि मांसाहारी लोग साकाहारी पसु का ही मांस खाते हैं मांसाहारी कोई नहीं खाता है विचार करना है हर मांसाहारी साकाहारी पसु को मार कर खाएगा बकरी खाएगा भेड़ खाएगा गाय का मांस खाते हैं लोग भैंस का मांस खाते हैं लोग अब बत जिन-जिन का मान्स अहारी मान्स खाते हैं, वो सारे पसु शाकाहारी हुआ करते हैं, क्योंकि साकाहार में ही ताकत है, साकाहार में ही जीवन है, आज तक किसी ने सेर का मान्स नहीं खाया होगा, है कोई मान्स अहारी दुनिया में, जो सेर का मान्स भक्षन करता हो, हर कोई साक साहारी पस्वों का मान्स भख्षण करते हैं मानने वह हैं कोई ताकत नहीं है मान साहार में यह तो जानवर के उधारण थे और इंसानों के रूप में यदि देखो तो जैन मुनी को देखना दिगंबर मुनी को देखना 24 घंटे में एक बार भोजन और एक बार पानी बीमार भी हो जाएं तो दवाएं भी उसी समय चलेंगी 24 घंटे तक कुछ लेते नहीं है मुँ में पानी की भूंद नहीं डालते है मृत्यों का छडवी आ जाए तो एक टाइम भोजन की प्रतिग्या को कभी भंग नहीं किया कर करते हैं अब आप सोचिए 24 घंटे में एक बार जिगंबर मुनी पानी और अन लेता है वह भी सुद्ध साकाहार लेता है साकाहार ही नहीं सुद्ध साकाहार जिसकी भोजन साला में कभी आलू प्या जो लेसन जैसी चीज़ें भी नहीं आया करती है अब आप बताएए किसी मानसाहारी को बुला लाना मेरे सामने और मैं साकाहारी साधू और एक मानसाहारी को खड़े कर देना और उससे बोलना कि चल महराज के साथ मैं 35 किलो मीटर चलने की ताकत रखता हूँ लेकिन मानसाहारी 5 किलो मीटर में ठेर हो जाएगा सास फूल जाएंगी हरे दस सीड़ी चड़ नहीं पाता और सीना ऐसा चलता है जिसे लुहार की धौकनी चल रही हो ये मांसाहार की ताकत है विचार करिए 30 किलो मीटर 40 किलो मीटर पैडल चलता है जैनसन शाकाहार के दंपर और अच्छे अच्छे मांसाहारियों से कहूंगा अपने सरीर का एक रौम खीच कर दिखाना ये साकाहारी चार महिने में बालों को उखाड करके फैक दिया करते हैं कहां से आती है ये ताकत उस्तरे का प्रयोग नहीं करते कैची का प्रयोग नहीं करते छुरे का प्रयोग नहीं करते बाल बड़े होते ही हाथों से उखाड के फैक दिया करते हैं 24 गंटे में शाकाहार एक बार भी किया जाए तो 23 गंटे हमें ताकत और एनरजी प्रदान किया करता है एक बात सोचें किस में ताकत जादा है शाकाहार में ताकत है मानिवत खान पान पर ध्यान दो लोग कहते हैं कि साकाहार में स्वाध होता है मांसाहार में स्वाध होता है कोई स्वाध नहीं होता मांसाहार में एक साकाहारी सबजी बनाना लोकी बनाना तोरी बनाना कितना मिर्च मसाला लगेगा एक एक चम्मच लगेगा पर एक मांस बनाना कितना मिर्च मसाला लगता है हरे जिसमें सो लोगों की सबजी बन जाए वहां अकेले एक मांसहारी का भोजन बनता है अकेला उसमें लगता है उतना मिर्च मसाला आप बिचार करिए मिर्च मसाला मांसहार में जादा क्यों लगता है क्योंकि मांस में स्वाद नहीं होता है स्वाद तो शाकाहार में हुआ करता है धनिया है, मिर्च है, गरम मशाला है, घी है ये सब साकाहार ही हुआ करते है और जब तक मांस हार में साकाहार ना डाला जाए उस मांस में कोई स्वाद है इसका मतलब है खाता मांस है लेकिन स्वाद तो साकाहार का लिया करता है जाएका तो साकाहार से आता है कौन कहता है कि मांस्वादिष्ट होता है मानिवर कहते हैं उसका रंग उसकी सुगंद मांसहार में कोई रंग और कोई सुगंद नहीं सारी सुगंध हमारे साकाहारी मसालों के माध्यम से आया करती है अब आप बताईए मेरे भाई जब आप बीमार हो जाते है तो डॉक्टर हलका भोजन करने को बोलता है या मानसाहार करने को बोलता है बोलिये, बडे से बड़े मानसाहारी को भी डॉक्टर कहता है, तेरा पाचन तंत्र बिगड चुका है, खिचडी खाना ओर दलीया खाना, हलकी सी खिचडी लेना, बरना तेरी बीमारी जाएगी नहीं, विचार करिए, यदि मानसाहार से स्वास्त मिलता, तो डॉक्टर मानसा क्यों नहीं लिखता है क्यों वैं साकाहार में भी हलका भोजन कहता है इसका मतलब मांस को पचाने में सरीर में आतों में ताकत जादा चाहिए और दलिया पचाने में ताकत नहीं होती तो भी आतें उसे पचा दिया करती विचार करिए आप इसी कौंसी बात है जिससे आदमी जीवन में मांसा हार किया करता है कौंसा लाभ है आज जिदनी बीमारिया पस्मों को होती है मांस के साथ साथ उनकी बीमारियां भी तुम्हारे पेट में जाती है और एक बात याद रखना आज अस्पताल में जाकर देख लेना अस्पताल कोई ज़्यादा दूर नहीं सामने ही बनी हुई हो एक पेन और कागज लेकर जाना देखना साकाहारी मरीद ज़्यादा है या मानसाहारी मरीद ज़्यादा है आप जाकर के देखना यदि दस प्रतिशत साकाहारी बीमार पड़े हैं तो नभे प्रिशत मानसाहारी लोग अस्पतालों में पड़े हुए हैं ध्यान रखेना ना मानसाहार स्वास्थ देता है ना मानसाहार स्वाद देता है ना मानसाहार सुगंद देता है ना मानसाहार ताकत देता है और एक बात याद रखना जितने में एक किलो मानसाता है उतने में हमारे यहाँ चार किलो सबजियां आजाया करती हैं हरी सबजियां मेरे भाई कितने लोग हरी सबजी में बैठ करके एक साथ मिल बैठ कर खा सकते हैं महगा पढ़ता है य CBD, सश्ता होता है शाकाहार, स्वास्तवर्दक होता है शाकाहार, फिर क्यों आदमी खाता है इह? किसी की प्राणों की हत्या करके अपना जीवन जीना ऐह मान भी आतां नहीं हुआ करती है. में एक चनोती देता हूं मैं मांसहारियों को मांसहार के विना जीवन जीया जा सकता है लेकिन साकहार के विना जीवन नहीं जी सकता कोई इंसान तुम लाख हडधरमिता दिखाओ तुम लाख चिद करो लाख तर्क दो एक बात याद रखना मानसाहार का विकल्ब साकाहार हो सकता है पर साकाहार का विकल्ब मानसाहार कभी नहीं हो सकता है एक आदमी जीवन भर मांस ना खाए तो अकेले साकाहार पे जिंदा रह सकता है लेकिन मांस हारियों से मेरा आग्रे है कि आज संकल्ब कर ले कि हम जीवन भर साकाहार नहीं करेंगे क्या अकेले मांस पे आप जिंदा रह सकते हैं फिर उस मांस में मिर्च मसाले नहीं होना चाहिए फिर पानी मत पीना फिर कून पीना क्योंकि पानी शाकाहार है खून मांसाहार है ध्यान रखिए बड़े से बड़े मांसाहारी भी अकेले मांस पर जीवन नहीं जी सकते हैं उन्हें साकाहार तो लेना ही पड़ेगा लेकिन गारंटी है साकाहारी भिना मानसाहार किये पूरी जिंदगी को जी करके दिखा देगा आपसे निवेदन इसका मतलब प्रकती हमसे कह रही है कि तुम सब साकाहारी हो मानसाहार बिक्रती है और साकाहार संसकती हुआ करती है साकाहार की संसकती में जीने का प्रयास करती है आहार का ध्यान रखे भोजन का ध्यान रखे बड़ी अजीब बात है आदमी मंदिर जाता है भगवान को अगरवत्ती जलाता है सुगंदित और अपने ओठों पर सिग्रेट लगाता है आदमी भगवान को मेवा मिष्ठान चड़ाता है और खुद अपने घर में मांस खाता है इसका मतलब इश्वर के घर को यदि मंदिर में भी जो लोग बली प्रथा में जीते हैं जो लोग पश्वों की बली देते हैं उसका इस्थान अलग होता है जहां कहीं भी बली की जाती है मंदिर और मस्जितों के भीतर नहीं की जाती वह बाहर ही की जाती है वो भी जानते हैं कि यदि मंदिर के अंदर किसी जानवर को मारा जाएगा मंदिर अपवित्र हो जाएगा अरे इट पत्थर के मंदिर को पवित्र बनाने वालो, इस मन के मंदिर को भी पवित्र बनाया करो, इस दे के मंदिर को भी पवित्र रखा करो, मंदिर के भीतर अपवित्र सामान जाए, तो मंदिर अशुद हो जाता है, इस तन के भीतर भी अशुद सामान जाएगा, तो बता बार असद्ध हुआ करते आज घरों में जगड़े क्यों है थोड़ी थोड़ी बात पे लड़ाई क्यों हो जाती है बीवाद क्यों हो जाते हैं कियो माबाप के सामने बच्चा अदब से पेश नहीं आता है कियो अपनी पतनी को एक पती जानवरों की तरह पीटता है क्यों एक माँ अपने बच्चे को बाद बाद पर हाथ उठा देती है क्यों ये इतनी हत्याएं हो रही है इस देश में आए दिन हत्या होती है बलातकार होता है सडकों पर खुले आम बलातकार हो रहे है ये इन्सान की प्रवत्ति है, ये तो जानवर की प्रवत्ति है ध्यान रखिए, इसका मतलब है, पशु का मान सका कर आदमी अब आदमी नहीं रह गया, वह भी पशु जैसा जीवन जीने लगा, वह कहीं भी अपनी काम की पूर्ती कर लेता है, पशुойд की तरह आवेस में आ ज जगडता है जैसे पसू अपने रिष्टे नाते नहीं समझते, ध्यान रखना पसू जन्म तो लेते हैं मावाप से, लेकिन वो जानते नहीं है कि मावाप के रिष्टे कैसे हुआ करते हैं, आज बलाधकार हो रहे हैं, कल अख़वार में मैंने पढ़ा एक पिता ओर एक भाइ ने अपनी घर की सगी बेटी से बलातकार करते हैं विचार कर याद के इक वालियर की घटना है पिता भी और भाई भी यह कैसी प्रवक्ति है यह कैसा जीवन आ गया है धोर अंदकार वह बच्ची बर्सों से सहन कर रही है करते करते वह एक दिन थाने तक पहुंच गई और केस बनवा दिया उसने यह कैसी हैवानियत है एक बाप बेटी से बलातकार करता है एक भाई बहन से बलातकार करता है मैंने पूछा कि पता करो जरा कि शाकाहारी लोग है यह मांसाहारी पता चला कि शराप पीते हैं और मांस खाते हैं अरे जो मांस खाएगा वो इंसान नहीं व पवित्रताएं नश्ट हो जाया करती हैं मानिवर कि जो तामसिक भोजन हमारे जीवन को तामसिक बना रहा है बात-बात पर आवेश आता है क्रोध में चला जाता है आदमी भोजन सुद्ध नहीं है उसका प्यान की